Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum dear students. Hope you are feeling well. Today lecture number three, uh, lecture number six, book grade three. So students open your books and page number eight. The topic is four digit numbers and their names. Students हमने प्रीवियस लेक्चर में फोर डिजिट नंबर देखे थे तो अभी इस लेक्चर में देखेंगे कि फोर डिजिट नंबर्स और उनके नेम्स लिखने ठीक है? तो ये जो हमारे पास एग्जांपल है, ये जो हमारे पास कह रहे हैं कि in the following example Sara has written the names of four digit numbers ये जो हमें एग्जांपल दी हुई है, इसमें सारा ने सारा हैज़ रिटन सारा ने लिखे हुए हैं the names of four digit numbers four digit number के नाम लिखे हुए हैं, ठीक है? हम एक दो देख लेते हैं कि ये देखें, ये हमारे पास कितने डिजिट नंबर है? One two three and four one किसे? ये वाला जो है, ये देखें, ये ओ किसे रिप्रेजेंट कर रहे हैं? वंस को। मैं आपको लिख भी लेता हूँ। वंस ये किसे कर रहे हैं? टेंस ये और ये हंड्रेड और ये हमारे पास जो आपने प्रीवियस जो क्लास थी ग्रेड टू उसमें आपने थ्री डिजिट्स नंबर तक पढ़े होंगे। तो ये जो हमारे पास जो न्यू चीज़ हम आई है हमारे पास, ये है हमारे पास थाउज़ेंड ठीक है? हंड्रेड के बाद थाउज़ेंड तो ये हमारे पास फोर डिजिट नंबर है। तो उसको किस तरह सारा ने लिखा हुआ है? देखें फोर थाउज़ेंड ये जो वाला नंबर है four thousand eight hundred and twenty four. आपको पता है स्टूडेंट जो टेंस और वन से इसको हम कंबाइन पढ़ते हैं, ठीक है? और लिखते भी इसको कंबाइन ही है, ठीक है? तो ये हमें कुछ नंबर दिए हुए हैं, ठीक है? तो इनको हमने लिखे हुए हैं इनको। तो नीचे हमें प्रैक्टिस में क्वेश्चन नंबर वन हमें दिए हुए है कि write the names of these numbers ये जो हमें नंबर्स दिए हुए हैं, इनके नेम्स लिखने ठीक है? तो स्टूडेंट्स आइए हम इसको डिटेल में देखते हैं कि हम इसके नेम्स किस तरह लिखेंगे, ठीक है? तो स्टूडेंट देखें आप four digit numbers and their names तो नेम्स लिखने के पहले हम इसको प्लेस वैल्यू चार्ट में पुट कर लेते हैं, ठीक है? प्लेस वैल्यू चार्ट का तो आपको पता होगा, आपने थ्री डिजिट्स का प्लेस वैल्यू चार्ट बनाया भी होगा वंस टेंस और हंड्रेड तक, ठीक है? तो जब फोर डिजिट नंबर होंगे तो हम फोर डिजिट का प्लेस वैल्यू चार्ट बनाएँगे, जिसमें हम एक चीज़ और ऐड करेंगे थाउज़ेंड को। ओ किसे रिप्रेजेंट कर रहे हैं? वंस को टी टेंस को एच हंड्रेड को, और टी एच किसे कर रहे हैं? थाउज़ेंड को, ठीक है? तो स्टूडेंट जो हमारे पास क्वेश्चन नंबर वन आप बुक में देखें, उसका जो पार्ट ए है ए पार्ट जो है हमारे पास सिक्स सेवन टू ज़ीरो ये जो हमारे पास है, इसको हमने क्या करना है, इस प्लेस वैल्यू चार्ट में पुट करते हैं और उसके बाद इसका फिर नेम देते हैं, ठीक है? तो इसको किस तरह पुट करेंगे? यहाँ से ज़ीरो, उसके बाद टू, उसके बाद सेवन, उसके बाद सिक्स। ठीक है, ये हमने प्लेस वैल्यू चार्ट में पुट कर लिया। इसको हमने प्लेस वैल्यू चार्ट में पुट कर लिया। ठीक है स्टूडेंट्स, तो अभी हम इसको रीड करते हैं पहले, फिर उसके बाद इसको हम राइट करेंगे। ठीक है, इसको नेम्स देंगे। तो रीड करने का तरीका क्या है स्टूडेंट्स कि हम करते हैं ये जो हमारे पास ये है थाउजेंड, तो हम जो इसके नीचे डिजिट होगा उसको हम इस तरह रीड करेंगे six thousand seven hundred and twenty. ठीक है, ये जो टेंस और वंस होगा इसको हम कंबाइन रीड करें रीड करेंगे। ठीक है स्टूडेंट्स, तो क्या होगा six thousand seven hundred and twenty. ठीक है, तो आइए हम इसको लिखते हैं। क्या होगा, सबसे पहले S I X six T H O U S A N D thousand seven hundred है ना, तो S E V E N seven H U N D R E D hundred A N D N T W E N T Y twenty. ठीक है, तो ये हमने इसको नेम्स दे दिए। ठीक है स्टूडेंट, तो आइए हम बुक पे जाके इसको लिखते हैं। ठीक है, तो देखिए स्टूडेंट, ये बुक्स पे बुक पे भी इन्होंने ये जो हमें साइन ये थाउजेंड है, ये थाउजेंड को रिप्रेजेंट कर रहा है, ये हंड्रेड को, ये टेन को और ये वंस को। ठीक है, तो यहाँ पे इस तरह ही करेंगे कि six thousand S I X six T H O U S A N D thousand seven seven hundred S E V E N seven H U N D R E D hundred और उसके बाद क्या है एंड इसको हम कंबाइन करते हैं, क्या है हमारे पास twenty T W E N T Y twenty. ठीक है, तो स्टूडेंट्स एक और आपको मैं करके दे देता हूँ, उसके बाद आपने फॉर एग्जांपल मैं करके देता हूँ आपको ये एफ़ वाला। ठीक है, ये जो एफ़ है हमारे पास इसको हम करते हैं। ठीक है, तो एफ़ को कैसे करेंगे, ये जो एट है हमारे पास, एट क्या है स्टूडेंट्स, थाउजेंड को रिप्रेजेंट कर रहे हैं ना, तो हम लिखेंगे E I G H T eight T H O U S A N D thousand. उसके बाद क्या है हमारा दूसरा डिजिट फाइव, फाइव क्या है फाइव हंड्रेड, तो हम लिखेंगे F I V E five H U N D R E D hundred. उसके बाद क्या है हमारे पास फोर और सेवन, फोर्टी सेवन, इसको हम कंबाइन रीड करते हैं ना फोर्टी सेवन, तो हम क्या लिखेंगे and F O U R T Y forty, S E V E N seven. ठीक है स्टूडेंट्स, तो हम मैंने ये दो सॉल्व कर लिए हैं, ठीक है। अभी आपको होमवर्क क्या है कि ये जो बी सी डी ई और जी एच ओ रह गए हैं, ठीक है, ये आपने सॉल्व करने हैं, ठीक है। मेरे पास इस टाइम पेंसिल अवेलेबल नहीं थी तो इसलिए मैंने पेन पेन से लिखा है, तो आपने पेन से नहीं लिखना, आपने पेंसिल से लिखना है, ठीक है। और आपने इसको सॉल्व करके इनके इनको नेम्स दे के तो मुझे आपने अपनी बुक की पिक्चर लेके मुझे व्हाट्सएप करनी है, ठीक है स्टूडेंट्स। तो इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। अल्लाह हाफिज़।